नागपुर सहित पूरे विदर्भ में मौसम शुष्क बना हुआ है। इसी वजह से नागपुर में दिन का तापमान 24 घंटे में एक डिग्री गिरकर 30.7 डिग्री सेल्सियस पर जा पहुंचा। अनुमान है कि आगामी दो दिनों बाद पारे में गिरावट का दौर शुरू होगा।
मौसम विभाग के अनुसार बंगाल की खाड़ी के दक्षिण पूर्व व दक्षिण पश्चिम हिस्से में मंगलवार को कम दबाव का क्षेत्र तैयार हुआ है, जिसके आगामी 24 घंटे में और आगे बढ़ने का अनुमान है। इसका असर दक्षिण भारत के सीमावर्ती इलाकों से होते हुए श्रीलंका पर पड़ने का असर है। इससे एक चक्रवर्ती तूफान भी बनेगा। अनुमान लगाया जा रहा है कि इससे कुछ नमी मध्य भारत के आसमान में भी प्रवेश कर सकती है। तीन दिसंबर से नागपुर सहित विदर्भ के अधिकांश हिस्सों में पारे में गिरावट का दौर शुरू हो सकता है। नागपुर में मंगलवार को दिन में तेज धूप खिली थी। सुबह साढ़े आठ बजे आर्द्रता बहत्तर फीसदी थी। शाम तक यह घटकर तिरपन फीसदी पर जा पहुंची। विदर्भ के कई जिलों में फिलहाल पारा सामान्य से एक या दो डिग्री ऊपर बना हुआ है।